Very good evening dear students, welcome to adda247. This is your mentor Saurav Singh. I hope आप सभी बहुत अच्छे हैं और आप सभी की प्रिपरेशन ज़बरदस्त चल रही है। अ, दो चैप्टर हमने समाप्त कर लिया है इस सीरीज़ में, बैंकिंग फाउंडेशन 2023 के इस सीरीज़ में। आज हम लोग थर्ड टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं और वो है inequalities, जो फिर से हमारे जितने भी बैंक एग्जामिनेशंस हैं या इंश्योरेंस एग्जामिनेशन हैं उनके तमाम फेजेस में ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आज इस चैप्टर के बेसिक आइडियाज़ को हम डेवलप करेंगे एंड then हम आज कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस करने की भी कोशिश करेंगे और सेकंड सेशन से हम लोग वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस को हम प्रैक्टिस कर रहे होंगे जो भी हमारे अपकमिंग एग्जामिनेशंस के लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। So I hope everything is okay from my side. Yes, okay. So let's start with the basic idea of this topic of inequalities. Before that, I'll just request everyone to, uh, you know, if you are new on the channel, please subscribe कर लीजिए चैनल को, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, लगातार बने रहिएगा। एप्लीकेशन अगर नहीं है तो प्लीज़ एप्लीकेशन को इंस्टॉल कीजिए और उसके सुविधाओं का लाभ उठाइए, because जब पढ़ाई लिखाई की बात आती है तो I think इससे बेहतरीन एप्लीकेशन क्या ही होगा आपके पास। शुरुआत करते हैं। सो, <clears throat> एक बात हमेशा ध्यान रखना कि आप लोग उनमें से हो जो थोड़े प्रोएक्टिव हैं। क्यों कह रहा हूं ये बात? क्योंकि आ, एक मिनट रुक जाना। हाँ, इसलिए कह रहा हूं ये बात <clears throat> क्योंकि बहुत से लोग तो अभी भी ट्राई नहीं कर पा रहे, मतलब शुरू नहीं कर पा रहे हैं। शुरू करने में ही बहुत सोचते हैं कि शुरू करूं, कैसे करूं, क्या करूं, क्या किया जाए। लेकिन अगर इसको पढ़ा जाए तो आपको फील हुआ कि आप इन बच्चों में आते हैं। No matter how bad things go, you are still away, you are still way ahead of everyone who is isn't even trying. और you can say हम तो यहाँ पे ट्राइंग की जगह पे स्टार्टिंग वाला बात भी कहेंगे। हम तो कहेंगे कि वो लोग जो शुरुआत नहीं कर पा रहे हैं या कोशिश नहीं कर पा रहे हैं उनसे आप बहुत अच्छे हैं क्योंकि आप शुरू कर चुके हैं, आप कोशिश कर रहे हैं। और मैंने यही बात हमेशा कहा है, हर साल कहता हूं ये बात कि भाई जनवरी का महीना बहुत मुकम्मल महीना होता है शुरुआत करने के लिए बैंक की तैयारी का, because इसके एग्जाम का जो पैटर्न है वो second half of the year चल रहा होता है। ठीक है, शुरुआत करते हैं। कॉन्सेप्ट की बातें होंगी तो मैं चाहूँगा हर एक बच्चे को बहुत ध्यान से पार्टिसिपेट करें डिस्कशन में। और डिस्कशन में पार्टिसिपेट करने का मतलब ये नहीं कि चैट बॉक्स में आप चैट कर रहे हो। चैट बॉक्स में आप बिल्कुल शांति से, सुकून से सुनते रहिएगा बातों को, because basic concept बहुत ज़रूरी होता है किसी भी डिस्कशन में। किसी भी चैप्टर को कितना मजबूत आप करते हैं उसमें उसके बेसिक आइडियाज़ को कितना बेहतरीन डेवलप करते हैं, इस पर निर्भर करता है। ठीक है, let's start this topic of inequalities. देखो, इस चैप्टर को हम लोग चाहे वो प्रीलिम्स एग्जामिनेशन हो या मेंस एग्जामिनेशन हो, इस तमाम फेजेस में हम दोनों ही फेजेस में हम इस चैप्टर को देखा करते हैं, प्रीलिम्स में भी और मेंस में भी। लेकिन सारा कुछ कहाँ छुपा होता है, चाहे वो मेंस के सवाल सॉल्व करें हम या प्रीलिम्स के सवाल सॉल्व करें, सभी कुछ कहाँ अटके होते हैं भाई, सब कुछ का आधार कौन है, तो बेसिक कॉन्सेप्ट है।
बेसिक कॉन्सेप्ट है, ठीक है ना। और जब बेसिक कॉन्सेप्ट की बातें होती हैं, जो बच्चे नए हैं खासतौर पे उनसे मेरा कहना है कि जब भी बेसिक कॉन्सेप्ट की बातें होती हैं तो हमेशा ध्यान रखिएगा, एकदम प्रॉपर नोटबुक, पेन, दिमाग, कंसंट्रेशन लेके बैठिएगा आप। ये चार कंपोनेंट बहुत ज़रूरी हैं क्लासेस में, ठीक है ना। So the primarily we should talk about the meaning of inequality. Equal का मतलब क्या होता है? इक्वल का मतलब होता है बराबर, चीजें जब बराबर हो जाती हैं, बराबर हैं तो इक्वल है। इनइक्वल का मतलब क्या होता है? जब बराबर नहीं है। जैसे बराबर को हम और क्या कह सकते हैं? समान कहते हैं, एक समान होना मतलब इक्वल होना। और जब हम इनइक्वलिटी कहते हैं इसका मतलब होता है असमानता, चीजें असमान हैं। तो इस पूरे चैप्टर में हम लोग असमानताओं पे चर्चा करने वाले हैं। मतलब पूरा पूरा खेल जो इस चैप्टर में रहेगा वो असमानताओं को के बीच में हम कुछ कुछ आउटपुट निकालने की कोशिश में लगा रहेंगे। तो पूछिए आपसे inequalities में क्या पढ़ते हो तो आप ऐसे बता सकते हो उसे, तो वो समझ जाएगा कि आप बहुत गहराई से पढ़ने वाले बच्चे हो। इसका हिंदी अनुवाद अगर लिखें हम यहां पर तो इसे हम कहते हैं असमानता, असमानता, ठीक है ना। और दुनिया में जब भी असमानताओं की चर्चा होती है तो एक कॉन्सेप्ट है, एक चीज है जिसके बिना असमानताओं को परखना, उसको समझना नामुमकिन है। इसे हम कहते हैं कंपैरिजन। मतलब कि हम अगर किसी चीज के बारे में ये कह रहे हैं कि वो इक्वल है या फिर इनइक्वल है, समानता चेक करने के लिए, असमानता चेक करने के लिए, इस तरह के किसी भी जगह पे पहुंचने के लिए, इस तरह के आउटपुट तक पहुंचने के लिए जो सिंगल एक चीज दुनिया में है जो करना ही पड़ेगा तभी आप समानताओं या असमानताओं को परख सकते हैं, पकड़ सकते हैं, वो है कंपैरिजन। उसको क्या कहते हैं हम लोग? कंपैरिजन। उसे हम कहते हैं कंपैरिजन। दैट मीन्स कि इस पूरे चैप्टर में हम असमानताओं के बारे में जो बात कर रहे होंगे उसका आधार क्या होगा? उसका आधार होगा कंपैरिजन। हम वहां पे कंपेयर कर रहे होंगे दो एलिमेंट को, तीन एलिमेंट को, दस एलिमेंट को, पंद्रह एलिमेंट को। ये हमारा काम होगा इस चैप्टर में, ठीक है। हमने इससे पिछला चैप्टर जो पढ़ा उसे हम सिलोलिज्म कहते हैं। जब सिलोलिज्म की बातें होती हैं तो हम कहते हैं कि syllogism is all about the discussion of relation between the elements. ये डेफिनेशन है सिलोलिज्म का। लेकिन जैसे ही हम बात शुरू करते हैं inequalities की, व्हाट इज inequalities, तो हम कहते हैं यार it is nothing but the discussion of comparison between the elements. मतलब जहां पर सिलोलिज्म में हम रिलेशन वर्ड यूज करते हैं वहीं पे एक कंपैरिजन वर्ड इस्तेमाल कर लीजिएगा तो इसका डेफिनेशन बन जाएगा। मतलब ये बहुत क्लियर कट बात है। कैसे फिर समझते हैं। जब भी हम कंपैरिजन शब्द का इस्तेमाल करते हैं तो कंपैरिजन आमूमन या फिर जनरल कॉन्टेक्स्ट में अगर बात करें तो कंपैरिजन के लिए न्यूनतम दो चीजें हमें चाहिए होती हैं। सिंगल किसी चीज में हम कंपैरिजन नहीं कर सकते, ठीक है ना। हम सिंगल चीजों पे नहीं करते, हम कंपैरिजन जब भी करते हैं उसके लिए दो एंटिटी, दो एलिमेंट, दो कुछ ना कुछ चाहिए अपने को, ठीक है ना। तो लेट सपोज ये है, ये कौन है? ये है चिंटू, और ये कौन है?
इसका कुछ नाम बताओ। तो ये चिंटू है और ये पिंकू है। Let suppose this is Chintu and this is Pinku, ऐसा कुछ नाम समझते हैं, ठीक है ना। आ, हमें पता नहीं है इन दोनों का वेट क्या है। अगर हम कंपैरिजन करना चाहेंगे तो हमें पता ही नहीं है कि भाई इनका मान लो वेट के बारे में हम कंपैरिजन करना चाहते हैं कि इनके वजन क्या है, हमें नहीं पता क्योंकि बहुत आसपास इनका स्ट्रक्चर है बॉडी का, तो हमें नहीं पता। तो चिंटू और पिंकू में जब हम कंपैरिजन कर रहे होंगे, हम कंपैरिजन ही करेंगे ऑफकोर्स का वेट, अगर हमें वेट का मालूम चल करना होगा वेट के मामले में कि कौन बड़ा है, मतलब इन कौन हैवी है, कौन नो उससे कम है, कौन ज़्यादा है, कोई बराबर है, क्या है, तो मतलब हम बात करेंगे वेट के बारे में। तो वेट पे कंपैरिजन करना चाहते हैं हम लोग, तो हम क्या कहेंगे, अगर हमारे पास कोई नॉलेज नहीं है, ठीक है ना, हमें अगर कोई नॉलेज ही नहीं है इन दोनों के बारे में, तो हम क्या कहेंगे, मान लो हम थर्ड पर्सन हमें पूछा कि बताओ चिंटू और पिंकू में आ, कौन है जो ज़्यादा वजन कैरी करता है, तो हम कहेंगे यार देखो हमें मालूम तो नहीं है, हमें इतना समझ में आ रहा है कि या तो मतलब अधिकतम जो बताना चाहें हम, तो हम बोलेंगे देखो या तो चिंटू हैवी होगा, या तो चिंटू उससे कम हैवी होगा, या तो बराबर होगा, तीनों दोनों आपस में। तो ये तीन बातें हम कंपैरिजन के आधार पे कह सकते हैं। मतलब ये पहली चीज है जो आपको दिमाग में सेट करनी है, ठीक है ना। That means कि चिंटू और पिंकू में अगर हमसे पूछा जाए कि चिंटू पिंकू में कौन है जो कि ज्यादा वजन कैरी करता है और हमें कुछ भी नहीं मालूम है, तो हम बोलेंगे देखो यार कंपैरिजन के आधार पे हम ये कह सकते हैं कि या तो चिंटू जो है वो ग्रेटर होगा पिंकू से, या तो चिंटू जो है वो लेस होगा पिंकू से, अगर आप बिल्कुल अनभिज्ञ हैं तो, या तो अधिकतम क्या हो सकता है कि चिंटू जो होगा या तो बराबर होगा। बात समझ में आ रही है? इस चीज को हम क्रिकेट से जोड़ते हैं बिकॉज क्रिकेट मैच का लगभग लगातार भी मौसम चल रहा है, अभी भी क्रिकेट मैच चल रहा है। तो आपको पता है ना कि मान लो कि अभी इंडिया और किसका मैच हो रहा है, इंडिया और श्रीलंका का मैच हो रहा है, इंडिया वर्सेस श्रीलंका मैच हो रहा है। अभी श्रीलंका, इंडिया वर्सेस श्रीलंका का मैच हो रहा है। अब दोनों में अगर मैच होगा और मैच से पहले हमारे पास क्या प्रोजेक्शंस क्या आते हैं, या तो इंडिया इंडिया जीतेगा या फिर इंडिया हारेगा, या फिर हमारे पास या तो इंडिया जीतेगा या तो इंडिया लूज करेगा मैच को, या फिर टाई होगा मैच में, या फिर क्या होगा, थर्ड चीज क्या बोला जाता है, टाई। मतलब वही इज इक्वल टू की बात कर लेते हैं, क्या बोलते हैं या तो कि भाई टाई होगा, इंडिया वर्सेस जो श्रीलंका मैच चल रहा है इसमें क्या हो जाएगा, टाई हो जाएगा। दैट्स इट. ये तीन संभावनाएं हैं, दैट्स इट, नथिंग एल्स.
ये ये बातें मैं क्यों कर रहा हूं? क्योंकि हमारे पास कभी भी कंपैरिजन की जब बात आएंगी ना तो दुनिया में सिर्फ तीन चीजें हैं, ग्रेटर, लेस, इक्वल। कोई पूछे भाई कंपैरिजन का जो दुनिया है वो कितना बड़ा है, हम बोलेंगे यार देखो कंपैरिजन का दुनिया जो है ना बहुत छोटा दुनिया है, कंपैरिजन का बहुत छोटा दुनिया है। मतलब इस चैप्टर को ना हम बिल्कुल अपने आड़े हाथ ले सकते हैं और बहुत आराम से यहां पर पांच के पांच नंबर अर्न कर सकते हैं, बिकॉज लगभग हम यहां से कई बार थ्री मार्क्स, कई बार फाइव मार्क्स के, मतलब थ्री फोर फाइव इस रेंज में हम यहां से क्वेश्चंस एक्सपेक्ट किया करते हैं। सो, इस बस ये तीन चीजें हमेशा ध्यान रखिए, कंपैरिजन का जब जिक्र होगा तो ये तीन सिंबल्स आपको ध्यान रखना है, ग्रेटर, लेस और इक्वल टू, ये तीन चीजें पैदा होंगी, ठीक है ना। क्लियर है? ठीक है, क्लियर है। ये तीन बातें हमारे पास समझ में आनी चाहिए, ठीक है। चलिए <clears throat> अब हम इस तीन चीजों को लेकर आगे बढ़ते हैं। दैट मीन्स कि हम जब इस चैप्टर की का जिक्र करेंगे तो वी हैव कंपैरिजन, और जब कंपैरिजन होगा तो कंपैरिजन को प्रेजेंट करने के लिए हमारे पास तीन सिंबल हैं, greater, is equal to and less. और इन तीन सिंबल को हम क्या कहते हैं, इसे कहते हैं हम लोग डेफिनेट सिंबल। क्या कहते हैं? ये वास्तविक सिंबल है बिल्कुल। क्यों वास्तविक सिंबल है? अगर इस इन्हें अगर हम इंडिविजुअली रखेंगे कहीं पे तो ये बिल्कुल वास्तविक रिजल्ट देते हैं। मतलब ये तो रेंज हमारे पास जो है वो यही है, कंपैरिजन का दुनिया का रेंज यही हमारे पास है, और इसको हम लोग कहते हैं डेफिनेट सिंबल्स। क्या कहते हैं? Definite symbols. लेकिन इन तीन सिंबल्स की अगर बात करें हम लोग तो हमारे पास ये तीन सिंबल जो हैं अगर इंडिविजुअली प्लॉट किया, जैसे लिखा जाए A is greater than B, अगर अकेले इसको इस्तेमाल किया गया है तो this is very definite symbol, very much definite. क्यों भाई? ये क्लियरली बोल रहा है कि ए जो है ना ग्रेटर है बी से। या फिर ऐसा लिखा जाए A is equal to B तो बहुत श्योर है कि भैया ए और बी बराबर है। लिखा जाए A is less than B तो of course we are hundred percent sure कि ए जो है वो कम ही है बी से। बहुत क्लियर कट सिंबल है ये तीनों अलग अलग देखा जाए तो। क्लियर? यहां तक बात क्लियर है, एकदम स्पष्ट। लेकिन आप कहेंगे सर हमें तो सर बहुत सारे सिंबल और भी नजर आए हैं, मतलब अगर हम डिस्कशन की बात करें तो हमें तो और भी नजर आया है ना बहुत सारे सिंबल्स, क्योंकि ये सिंबल्स तो सर ठीक है, लेकिन इसके अलावा भी सिंबल हमें देखते हैं सर, हम तो चैप्टर पढ़े हैं, हम तो कभी कभी देखे हैं, हम अगर सवाल को पलटते हैं, प्रीवियस पेपर देखते हैं तो हमें नजर आता है सर और भी सिंबल्स हैं, हम उस पर भी आपको ध्यान लेके लेके चलते हैं। जैसे कि आप सिंबल्स देखते होंगे ग्रेटर देन और इक्वल टू, क्या बोलते हैं इसे? ग्रेटर देन और इक्वल टू, या फिर आप बोलेंगे सर एक नॉट इक्वल टू भी दिख जाता है कई बार, और सर या फिर सर लेस देन और इक्वल टू दिखता है। ये तीन सिंबल और भी नजर आते हैं, उनमें से खासतौर पर ये दोनों सर बहुत दिखते हैं, नॉट इक्वल टू सर कभी कभी, लेकिन ये दो सिंबल सर और दिखते हैं, ग्रेटर देन और equal to, less than और इक्वल टू। ऑफकोर्स ये तीन सिंबल हमारे पास और भी हैं, इसे हम कहते हैं इनडेफिनिट सिंबल, इसे हम कहते हैं इनडेफिनिट सिंबल्स कहते हैं इसे हम। बस ये छह सिंबल से आगे पूरे कंपैरिजन के इस दुनिया में कुछ है ही नहीं। मतलब रेंज की बात कर रहे हैं, पूरा मतलब पूरा दुनिया शुरुआत कहां से हुआ था? सिर्फ इस तीन सिंबल से। कंपैरिजन का आधार जो है वो तीन सिंबल साबित करता है कि भैया ग्रेटर होगा या तो कोई चीज लेस होगा, या तो मतलब जो पूरा संभावना है वो यहीं तक है। इन्हीं संभावनाओं को किसी कंडीशन के मद्देनजर व्यक्त करने का जो तरीका है वो इसको बोलते हैं इनडेफिनिट सिंबल। उसे हम नाम के तौर पर बात करें तो हम या तो ग्रेटर देन और इक्वल टू कहते हैं, या तो नॉट इक्वल टू कहते हैं, या तो लेस देन और इक्वल टू कहते हैं। ये तीन बातें हैं।
मुझे पता है स्टडी फिजिक्स, मुझे पता है ये चीज़, मैं इसलिए कह दिया था कि Reasoning की जो रिकॉर्डिंग है, मतलब मैं फिर से पूरे पूरे आज की जो लेक्चर था उसको मैं कल फिर से, कल नहीं परसों मैं फिर से शुरू वहाँ शुरू करूँगा जीरो से। तो आज का मुझे लेक्चर में पता है रिकॉर्डर में इशू है या फिर आज के उसमें भी दिक्कत था, पता है, मैंने अनाउंस कर दिया ये चीज़ क्लास में, तो रिलैक्स रहिए, ठीक है। BANKING AVENGERS वाला जो आज का लेक्चर गया था वो थोड़ा सा टेक्निकली गड़बड़ हो गया था, ठीक है ना, रिलैक्स <clears throat> मैं जानता हूँ। यहाँ पे आते हैं पहले, अभी जो फिलहाल वक्त आपके सामने जो चल रहा है इस पर कॉन्सेंट्रेट करते हैं, because अभी यहाँ से हम जितना आउटपुट निकाल सकते हैं निकालते हैं, फिर वहाँ तो खैर क्लियर और चढ़ेगा ही चढ़ेगा। तो ये क्लियर है ये बात आपको, पांच सिंबल, ठीक है। हम इसको बताते हैं ये इंडिफिनिट सिंबल क्यों कहा जाता है इसे। जैसे मान लो लगाया गया A is greater than और इक्वल टू बी, इस सिंबल को क्या बोल रहे हैं हम लोग, ग्रेटर देन और इक्वल टू बी। That means कि वी आर नॉट श्योर कि ए जो है ना वो ग्रेटर है बी से कि इक्वल है। हमें इतना पता है कि भाई ए जो है ना वो लेस नहीं है, दैट मीन्स ये कंडीशन क्लियर है ए और बी के बारे में कि लेस नहीं है, लेकिन उसके अलावा कुछ और क्लियर नहीं है, बिकॉज तीन सिंबल में एक बात अगर पता नहीं है लेकिन बाकी दो भी तो संभावना ही बोलेंगे ना, इसीलिए इसे हम आइदर का भी एक केस कहते हैं, क्योंकि आइदर का मतलब क्या होता है, जब दो चीजों में हम और लगाते हैं ना तो या तो ये या तो ये, तो वही बात तो है, ए इज या तो ग्रेटर देन बी या तो इज इक्वल टू बी, तो इसे हम इंडेफिनिट कहते हैं। आइदर और भी क्या है, तो संभावनाओं को व्यक्त करने का तरीका है। हमने यही लाइन आपको सिलोजिज्म में भी कहा था कि संभावनाओं को ही व्यक्त करने का एक तरीका क्या है, आइदर और है। एक दायरे में रखे करते हैं हम लोग संभावनाओं को व्यक्त, तो हम आइदर कह देते हैं, बिकॉज हमारे पास यहाँ ए और बी में एक दायरा क्या है कि या तो ग्रेटर होगा या तो इज इक्वल टू होगा, लेकिन है तो संभावना ही ना, ये भी हम डेफिनेट थोड़ी है, इसलिए इसे क्या कहते हैं, इंडेफिनिट सिंबल कह देते हैं। या फिर यहां लगाया जाए A is less than और इक्वल टू बी, तो या तो ए लेस है बी से या तो is equal to, we are not sure about this. या फिर हम ये कहते हैं कि A is not equal to B, तो हमें पता है कि ए इक्वल नहीं है, इसका मतलब क्या हो जाएगा कि या तो ए ग्रेटर होगा या तो लेस होगा बी से। अब बहुत सारे बच्चे बोलेंगे सर ये तो सर पहली बार देख रहा हूं मैं कि ऐसा भी होता है। नॉट इक्वल टू का मतलब क्या होगा, या तो ग्रेटर होगा या तो लेस होगा, बिकॉज इज इक्वल टू नहीं है। तीन ही चीजें सिलोजिज्म सॉरी इस चैप्टर में inequalities में है, या तो ग्रेटर या तो लेस या तो इज इक्वल टू। कोई चीज अगर लेस नहीं है तो क्या होगा, ग्रेटर देन और इक्वल टू होगा। कोई चीज ग्रेटर नहीं है तो लेस देन और इक्वल टू होगा। कोई चीज इक्वल टू नहीं है तो ग्रेटर और लेस होगा। यही बात है हमारे पास इंडिफिनिट सिंबल को दर्शाता है। दैट्स इट। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। आई होप यहां तक बातें क्लियर हैं। अब आपसे एक और चीज हम डिस्कस कर लेते हैं, कंपैरिजन करते कैसे हैं। अब ये तो हमने सिंबल्स से आपको मुलाकात करा दिया कि दीज आर द सिंबल्स, ठीक है ना, ठीक है, क्लियर है। ये है आपका कि भैया ये सिंबल्स हमारे पास हैं जो काम आने वाले हैं, ठीक है। आगे बढ़ें। Reverse syllogism will be asked in mains examination, that will be also discussed in the BANKING AVENGERS batch. फिलहाल यहां पे आते हैं, how to do, how to do comparisons.
How to do comparison, comparison करें कैसे, ये सवाल एक बहुत बड़ा मन में आ सकता है आपके, ठीक है ना, क्लियर है? Okay, how to do comparison. तो सबसे पहले समझिएगा कंपैरिजन। अगर हम एक बात बताइए, अगर मान लो कि कोई सीरीज हो रहा है क्रिकेट का, दस टीमें पार्टिसिपेट करती हैं, आउटपुट क्या निकल के आता है? कोई एक ही विनर होता है। विनर कितना होता है? सिर्फ एक होता है। दस टीमें पार्टिसिपेट कर रही हैं, विनर एक टीम होता है। लेकिन क्या ये दस टीमें एक साथ ग्राउंड पर उतरती हैं क्या? नहीं। क्या होता है? दो दो करके मैच होता है। दो दो टीम खेली, उसमें मैच हुआ, उसमें जो जीता, फिर उधर दो टीम खेला, उसमें जो जीता, फिर उसमें दो टीम खेला, फिर सेमीफाइनल हो गया, फिर दो टीम को खिलाया गया आपस में, ऐसे ऐसे कंपैरिजन होता है। तो मतलब कह रहे हैं कि how to do the comparison में, इसलिए मैं इस बात को जिक्र कर रहा हूं क्योंकि हमारे सामने जब स्टेटमेंट बन के आते हैं, हमारे पास जब कथन आता है, तो वहां पे सिर्फ ऐसे नहीं लिखा होता है A is greater than B, नहीं, उसमें लिखा रहेगा A is greater than B, greater than और equal to C, less than D is equal to E, फिर ग्रेटर देन ई या फिर एफ, ऐसे ऐसे एक बड़ा सा एक्सप्रेशन बन जाता है वो। तो आप कहेंगे सर इतने बड़े एक्सप्रेशन में हम कंपैरिजन कैसे करेंगे, आउटपुट कैसे निकालेंगे, अल्टीमेट आउटपुट तक कैसे पहुंचेंगे, वहीं पे बात लेके चल रहे हैं हम। तो उस दस टीम में हम क्या करते हैं, जो विनर जब एक चूज करते हैं, मतलब अल्टीमेट आउटपुट जब हम एक ही चूज करते हैं, तो उससे पहले होता क्या है, दो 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 टीमों में हम मैच देखते हैं, मतलब मैच कंपैरिजन हो रहा होता है, इन दोनों टीम में कौन अच्छा है, उस वहां जो जीतता है, फिर उस तरह से रिजल्ट हम आउटपुट लेके सारे रिजल्ट को आपस में कंपेयर करके लास्टली हम एक विनर चूज करते हैं। एग्जैक्टली वही हम यहाँ भी करते हैं इस चैप्टर में, एग्जैक्टली यही। एक्सप्रेशन कितना ही बड़ा हो, लेकिन ध्यान रखिएगा असल तौर पे हम अगर देखें तो युद्ध जो होता है इसमें सिंबल्स में होता है। किसमें होता है? सिंबल्स के बीच में युद्ध होता है। हमें मालूम होना चाहिए कि इन इस दो सिंबल में आउटपुट क्या निकलता है। जैसे कोई भी दो सिंबल उठा लो, उसका आउटपुट क्या होगा, ये आपके दिमाग में पता अगर है तो आप इस चैप्टर के सवालों को, एक सवाल को सॉल्व करने के लिए हार्डली आप अगर मान लो बिना कॉमा का सवाल, बिकॉज सवाल का प्रेजेंटेशन जो होता है दो टाइप से होता है। एक तो हमारे पास बिना कॉमा का सवाल होगा, जिसमें कि मतलब मुझे लगता है कि हमारे जो स्टूडेंट हैं वो एक समय के बाद आराम से होता है कि दस सेकंड के अंदर सात सेकंड पांच सेकंड में रौंद देंगे दो निष्कर्ष। अगर एक स्टेटमेंट है जिसमें कॉमा नहीं है, दो निष्कर्ष पूछा गया है, I bet the student will answer this questions near about near about five seconds. दस नहीं बोल रहा हूं मैं, नियर अबाउट फाइव सेकंड्स बोल रहा हूं, देखने भर की देरी है बस। पांच से सात सेकंड बहुत है एक सवाल को आंसर करने का। कुछ बच्चे यहां पर होंगे जो कि इस लेवल पर पहुंच चुके होंगे। Now when they will put some commas in between the expressions, मतलब दो दो तीन तीन खंड में तोड़ देते हैं स्टेटमेंट को, उस सिचुएशन में क्या होता है, हमें उसमें स्टेटमेंट को जोड़ना नहीं होता है, कॉमा के साथ ही हम सवाल को सॉल्व करते हैं। उस सवाल को सॉल्व करने में कितना वक्त लगेगा, तो अगर यहां पर पांच सात सेकंड लग रहा है तो वहां पे आपको लगता है कि दस बारह सेकंड लगेगा, मतलब पांच सात सेकंड का फर्क और पड़ सकता है उसमें आपको। लेकिन ऐसा नहीं कि आप थर्टी सेकंड्स में एक सवाल सॉल्व करेंगे, ऐसा नहीं है।
तो मतलब वहां पे हार्डली आप 15 सेकंड्स, 10 से 15 सेकंड के रेंज में आप एक सवाल तोड़ सकते हैं, तब भी जब कॉमा दिया गया हो तो। लेकिन उसके लिए बेसिक समझना बहुत जरूरी है, समझिएगा यहाँ पे। तो मैं यहाँ पर एग्जाम्पल लिख रहा हूं, जैसे A is greater than B is equal to C लिखा गया। अब यहां पर क्या है कि आपको कंपैरिजन करना है और बताना है कि बताओ कि ए और सी में क्या आउटपुट होगा। तो हमें पता है कि यहां पर जो रियल फाइट होगा वो इस ग्रेटर और इस इज इक्वल टू साइन में होने वाला है। या फिर आपके सामने ऐसा लिख दिया गया A is greater than B and greater than C, तो आपको मालूम होना चाहिए कि इन दोनों सिंबल्स में जब फाइट होगा तो कौन जीतने वाला है, ए और सी में अल्टीमेट आउटपुट क्या होगा। या फिर A is greater than B, B is greater than और इक्वल टू सी, ऐसा लिख दिया जाए तो इस सिचुएशन में भी हमारे पास ए और सी में आउटपुट क्या होने वाला है। This is, these are the basic thing we need to know. अगर ये इतना बेसिक क्लियर है तो फिर आप विजेता हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। ठीक है, जयश्री धरवाल, एक बार फिर से वापस अभी ना आठ बजे मैसेज कर दीजिएगा, थोड़ा ऊपर आ जाएगा मैसेज, बिकॉज बहुत सारे मैसेज आ जाते हैं तो कई बार कोई कुछ मैसेजेस जो हैं वो नीचे चले जाते हैं, तो सॉरी फॉर दैट, मैं रिप्लाई नहीं कर पाता हूँ, ठीक है ना, सॉरी उसके लिए। लेकिन आप एक बार फिर से अभी आठ बजे के आसपास मैसेज कर दीजिएगा, मैं देख लूँगा। अभी फिलहाल यहाँ पे आइए, अभी फिलहाल मैं चाहता हूँ कि स्पैम कोई किसी और बात करना हो, ठीक है, आपको जो भी बताना हो ना, एक काम किया कीजिए, मैं चैट पढ़ता हूँ आपके वीडियोस का, जो भी हम क्लासेस लेते हैं उसके चैट पढ़ा करता हूँ मैं, तो आप वीडियो के लास्ट में जो वीडियो जब खत्म हो जाता है उसके बाद जो चैट, मतलब in the sense comment box होता है, कमेंट बॉक्स में पॉइंट्स को रखिए, ठीक है ना, that will help to no, that will help me to help you actually, that will the better way. यहाँ पे आते हैं, हमने क्या बोला कि दस टीमों में है तो भाई दो दो टीमें करके पार्टिसिपेट करेंगे, मतलब खेलेंगे और उसमें विजेता काउंट करेंगे, अल्टीमेटली हम एक बार फाइंड करते हैं क्या होगा। तो बड़े से एक्सप्रेशन को आंसर करने से पहले it is very much important कि हम ऐसे छोटे छोटे टुकड़ों में मालूम कर लें किन दो सिंबल्स का आउटपुट क्या होता है, क्योंकि जब सिंबल्स ही सीमित हैं तो उनके रिजल्ट्स भी सीमित हैं। तो क्यों ना हम डिस्कशन करके उन रिजल्ट्स के आउटपुट को ही समझ लें, याद नहीं करेंगे हम, समझेंगे किसमें किसमें क्या होता है, बहुत ध्यान से। अगर ये काम कर दिया तो समझिए कि आप इस चैप्टर में जाके गंगा नहा लिए, काम खत्म हो गया। जैसे कि अगर हम यहां पर बात करें तो बी और सी बराबर है अगर, तो A is greater than B और B is equal to C, तो बी और सी जब बराबर ही है तो ए जो होगा वो सी से ही बड़ा होगा, तो जाहिर सी बात है यहां पर क्या हो गया, ए ग्रेटर देन सी, मतलब ए बड़ा है बी से, ए बड़ा भाई है बी का, मान लो तीन ए बी सी भाई बहन है, भाई भाई हैं तीनों, ए बड़ा भाई है किसका, बी का, और बी और सी जुड़वा है आपस में, तो ए जो है सी से ही बड़ा है, सिंपल सी बात है, तो ग्रेटर सिंबल आएगा। दैट मींस आगे से हमेशा के लिए, मतलब कुछ भी हो जाए दुनिया में, आपको हमेशा ध्यान रखना जब भी इन दोनों सिंबल्स में आपस में फाइट होगा ना कभी ग्रेटर और इक्वल में, तो ग्रेटर ही जीतेगा, ग्रेटर ही आउटपुट होगा। ये ही वाला वर्ड, हाँ दीर्घिकार, ग्रेटर जीतेगा नहीं, ग्रेटर ही जीतेगा, अंतर है दोनों में। सिमिलरली जैसे ए ग्रेटर है बी से, बी ग्रेटर है सी से, तो ए ग्रेटर है सी से, मतलब जब भी कभी सिमिलर सिंबल का फाइट होगा, बहुत हमने मेरे वर्ड्स को पकड़ना मेरे ध्यान से, क्या बोल रहा हूं मैं, जैसे ग्रेटर, आप बोलते हैं रफ्तार कैसे आएगा सर, रफ्तार, रफ्तार दुष्ट इंसान यहीं से आएगा, इसी चीज से रफ्तार आता है। सर मैं सर पांच सौ सवाल लगा लिया हूं सर, सर मेरा सर, सर स्पीड नहीं आ रहा है सर। अरे दुष्ट पापी, तुमने कभी ऐसे बेसिक कॉन्सेप्ट को तोड़ा है?
अगर बेसिक कॉन्सेप्ट को तोड़ोगे तो आउटपुट निकलेगा। सिंपल फंडा बता रहा हूं, कुछ नहीं करना होता है। रिजल्ट्स मालूम है ना तो हाथ क्या दिमाग में हाथ बंद बांध दिया जाए ना, सिर्फ आंखों से छोड़ दिया है सवाल के सामने, आंखों को छोड़ दिया है तो भी उत्तर आएगा, दिमाग भी निकाल के रख दिया है तो भी, इतना प्रैक्टिस होता है क्लियर कॉन्सेप्ट के साथ। तो सिमिलर सिंबल, अब सिमिलर सिंबल जब भी फाइट करेगा सिमिलर आउटपुट आएगा। क्यों भैया? तो अभी हम रिजल्ट इसको अभी यहाँ पे एलाबोरेट करते रहे, ए ग्रेटर है बी से, बी ग्रेटर है सी से, तो भैया तो ए ग्रेटर है सी से, कोई दिक्कत नहीं, ग्रेटर आउटपुट आएगा, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत इसमें नहीं, ठीक है ना। अब यहां पे आते हैं, ये थोड़ा सा, थोड़ा सा आपको लग रहा होगा सर ये थोड़ा सा जो है ट्रिकी लग रहा है मेरे को सर, जो भी कह लीजिए सर, आप बहुत जो भी बता रहे हैं आप, इसमें ऐसा होगा उसमें, ये वाला सर ट्रिकी है, बिकॉज सर यहां पर बी और सी में ना सर बहुत ही इंडेफिनिट सिंबल रख दिया गया, बोला गया A is greater than और equal to B, greater than और इक्वल टू, दोनों सिंबल है सर। अब क्या करें सर? तो हमने कहा देखो भाई कुछ नहीं है इसमें, एकदम चूरन है, आओ इसको क्या कहते हैं, तोड़ देते हैं इसको, इसको दो पार्ट में तोड़ते हैं। एक एक्सप्रेशन क्या बनाएंगे हम लोग, A is greater than B, ये तो कॉमन चीज है, ए बी से ग्रेटर है। बी और सी में क्या बोला गया, या तो बी ग्रेटर होगा या तो इक्वल टू होगा। हमने कहा भाई तो एक बार एक काम करो, या तो, तो हम एक ग्रेटर ले लेते हैं एक बार, आउटपुट क्या निकलेगा, A is greater than B, B is greater than C, यही वाला एक्सप्रेशन है ना। आउटपुट क्या निकलेगा, A is greater than C. हमने कहा ठीक है भाई साहब। सेकंड एक्सप्रेशन क्या निकलेगा इसमें से, तो ए और बी में तो भाई क्लियर है कि A is greater than B, लेकिन बी और सी में इज इक्वल टू लेना पड़ेगा इस बार हमें, बिकॉज एक बार ग्रेटर एक बार इज इक्वल टू लेके हम अलग अलग सेपरेट कर ले रहे हैं यहाँ पर। इसमें आउटपुट क्या निकलेगा, फिर से यहाँ निकलेगा A is greater than C. अब लग रहे सर एकदम बकलोल आदमी है आप तो, सेम ही बात तो है सर, दोनों में तो वही रिजल्ट निकल के आया, तो वही तो हम बताना चाह रहे हैं कि भाई रिजल्ट भी वही निकल के आने वाला है यहाँ पर, बात खत्म है। दोनों ही यहां पर चाहे ग्रेटर रहे यहां पर इज इक्वल टू रहे, जब रिजल्ट हमारा ए और सी में बराबर ही आ रहा है तो हम ग्रेटर लिखेंगे यहां पर। इसका मतलब कंक्लूजन क्या निकालेंगे कि साहब जब भी ग्रेटर और ग्रेटर इक्वल, या फिर यूं कहें कि समान डायरेक्शन वाले एक ही दिशा वाले सिंबल, जैसे यहां पर एक ही दिशा इज इक्वल टू खैर न्यूट्रल चीज है बेचारा, एक ही दिशा वाले सिमिलर सिंबल अगर फाइट कर रहे हैं तो आउटपुट सिमिलर सिंबल वही सिंबल हो जाएगा। एक ही दिशा वाले डेफिनेट और इनडेफिनेट सिंबल, अब देखो टर्म्स कितना इंपॉर्टेंट है जो हम यहां लिख रहे हैं कि ये डेफिनेट सिंबल कहा जाता है, इसे इनडेफिनेट सिंबल कहते हैं। आप बोल रहे हैं मास्टर पागल आदमी एकदम, सीबीएसई बोर्ड का परीक्षा थोड़ी देना है, कॉलेज का सेमेस्टर एग्जाम थोड़ी देना है, क्या बोल रहा है इसको लिखो ऐसे डेफिनेट और इनडेफिनेट बोलते हैं, इसको ऐसा बोलते हैं, डेफिनेशन बता रहा है, बड़ा तेज बन रहा है, बहुत है उस्ताद बन रहा है। जबकि ये सब बहुत इंपॉर्टेंट चीजें, बिकॉज डिस्कशंस में हम यही सब टर्म इस्तेमाल कर रहे होंगे कि देखो यहाँ पर डेफिनेट सिंबल और इनडेफिनेट सिंबल में फाइट होगा तो जीतेगा कौन भाई साहब, तो डेफिनेट सिंबल होगा बात। अब यही आपके सफर को आसान कर देगा, यही सब डिस्कशन जो है ना आपके स्पीड को लेके आ जाएगा। यही होता है एक्चुअली में बेसिक कॉन्सेप्ट का असल में यही यू नो आउटपुट है। जब बेसिक डिस्कशन आप बहुत अच्छे से करते हैं तो आउटपुट ऐसा निकलता है आपका, ठीक है ना। So I hope you got the idea everyone, ठीक है।
क्लियर है? तो अब इसके आधार पे आप बाकी एक्सप्रेशंस भी कर सकते हैं। मैं इतना बता दिया यहाँ पर ताकि आप लोग थोड़ा सा क्लियर रहें। हम कुछ एक्सप्रेशंस यहाँ देख रहे हैं, जैसे कि वी हैव, अब यहाँ पे हम देखो, यहाँ पे ना एक हमने लिखा है ये पॉइंट पढ़ना, possible comparison of, possible combination of comparison. ये मैं बहुत अभी समझिए, ये बिल्कुल ईजाद किया गया है चीज आपके लिए, मतलब कि बच्चों के लिए बहुत अच्छा चीज है ये। ये क्या लिखा गया है, पॉसिबल कॉम्बिनेशन ऑफ कंपैरिजन। मतलब हमारे पास जब सीमित सिंबल्स हैं, और आपको ये भी मालूम होगा कि हमें हम जब यू नो सवाल को प्रैक्टिस करते हैं, चाहे कोई भी किताब उठा लीजिए आप, एक्स वाई जेड, कोई भी किताब हो, चाहे मेरी किताब हो या फिर घनश्याम की किताब हो या फिर गजोधर की किताब हो या फिर राम का किताब हो, घनश्याम का किताब हो, है किसी का किताब हो, तो हर किताब में आपको मालूम चलेगा कि यार जो सवाल क्रिएट होते हैं या फिर कोई प्रीवियस पेपर हो, आप आज से लेके पिछले दस साल का प्रीवियस उठा लीजिएगा, तो you will find that five variety of symbols are being used in the question. अर्थात हमारे सवालों में पांच ही वैरायटी ऑफ सिंबल्स का इस्तेमाल होता है, ठीक है ना। कौन कौन से भाई? तो ग्रेटर, लेस, इक्वल टू, वो तीन बेस जो हमारे डेफिनेट सिंबल है तीनों, और जो हमने इनडिफिनिट सिंबल में तीन बनाए थे ना, not equal to, greater than not equal to, less than not equal to, not equal to हटा दीजिए, वो तो डिस्कशन का पात्र है इसलिए मैं डिस्कस कर लिया, लेकिन उसमें से उसको इग्नोर कर दीजिए, वो बहुत रेयरेस्ट ऑफ द रेयर है जो देखा जाता है। उससे पहले ऊपर नीचे जो था ना greater not equal to less, तो ये पांच सिंबल हैं जो आपके पार्टिसिपेट करते हैं इसमें। कौन कौन से? ग्रेटर है, एक बार जो कलर चेंज कर लेते हैं, मतलब कि ग्रेटर है, ठीक है, लेस है, इज इक्वल टू है, ग्रेटर नॉट इक्वल टू है, लेस देन नॉट इक्वल टू है। आप इन्हीं पांच सिंबल से सारे के सारे सवाल को क्रिएट होते हुए देखेंगे, इन्हीं पांच सिंबल से, greater, less, is equal to, greater not equal to, less than equal to. जब एग्जामिनर पगलाएगा तो कुछ तीन पांच करेगा, तब not equal to, not greater, not less, तब आपको ऐसे सिंबल भी नजर आएंगे और तब आप गाली देंगे, अरे मास्टर तो बताया नहीं हमको ये सब चीज यार, क्या क्या मतलब प्रेत टाइप का सिंबल बना दिया ये सब, अजीब मतलब कुछ भी कर रहा है, ये सब क्या सिंबल है सर, ऐसा ऐसा कुछ नहीं है, देखने में बस लग रहा है कुछ भी है, लेकिन ऐसा कुछ भी है नहीं है। इसमें क्या कॉन्सेप्ट कहां से उठाया गया इसको, इसको इस कॉन्सेप्ट, इस, इस सिंबल्स को बनाने का कॉन्सेप्ट कहां पे है, तो उसको पकड़ो, यही रहा कॉन्सेप्ट। इक्वल टू को काट दिया क्या बन गया, नॉट इक्वल टू। तो वैसे ही ग्रेटर इक्वल टू काट दिया तो क्या बन जाएगा, लेस, लेस इक्वल टू काट दिया क्या बन जाएगा, लेस और इक्वल को काट ही दिया, बचा क्या आपका, ग्रेटर। ग्रेटर को काट दिया तो क्या बचा, लेस इक्वल। लेस को काट दिया तो क्या बचेगा, ग्रेटर इक्वल। ग्रेटर लेस दोनों को काट दिया तो क्या बचेगा, इज इक्वल टू। मतलब कल को इज इक्वल टू को लिखने की जगह पे आपको मैंने आपको डराना हो किसी को कि नहीं नहीं भाई इस बार तो मैं बता रहा हूं इसको बहुत कचूमर निकाल दूंगा इस इंसान का, तो ऐसे लिख देगा अब बच्चा कंफ्यूज, क्या लिखा बे, क्या लिख दिया ये सब, कुछ काट उठ लगता है, कुछ अलग से धारी चल गया, लाइन में चल गया, इस पर कुछ गड़बड़ है, ऐसे फील आएगी, ठीक है ना। सो हम उस लेवल पे भी काम करेंगे ऑफ कोर्स, लेकिन फिलहाल हम यहाँ पर जितना करेंगे करेंगे, मतलब यहाँ पे हम बहुत ज़्यादा लोड, मतलब इन द सेंस परेशान नहीं करेंगे अभी आपको, बिकॉज बेसिक की बातें हो रही हैं, तो बस अभी पहले इतना समझना है फिर आगे बढ़ना है, ठीक है ना। तो आई थिंक अब यहाँ पर जो पॉसिबल कॉम्बिनेशन ऑफ कंपैरिजन लिखा गया है, इनकी संख्या जो है ना वो चौदह है। आप बोलेंगे चौदह का मतलब सर फोर्टीन मतलब क्या बोलना चाह रहे हैं आप, ये सवाल भी आ सकता है मन में, ठीक है ना, ठीक है। So possible combination of comparison fourteen है, हमने कहा ठीक है भाई फोर्टीन चौदह है, मान लिया। How they are fourteen? Just because I said we have five variety of symbols here, we have five variety of symbols and this five variety of symbols, जब हम इनके आपस में दो दो सिंबल को बना बना के एक्सप्रेशन तैयार करेंगे, कोई भी दो सिंबल उठा लीजिए, इनका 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 इनका, कुछ भी कोई भी दो उठा के अगर बनाएंगे आप, तो उस कॉम्बिनेशन से हमारे पास कुल मिला के चौदह कॉम्बिनेशन ऑफ कंपैरिजन तैयार होगा, इससे अधिक है ही नहीं। और जब नहीं है तो हम क्यों ना ऐसा करें कि डिस्कशन के साथ साथ जो हमने अभी तीन एग्जाम्पल से आपको डिस्कशन किया उसी के आधार पर दस, दस खत्म हो जाएंगे। इस पूरे चौदह पर one two three four five five ten और यहाँ फोर फोर्टीन हो गया, चौदह हो गया पूरा। इन चौदह के चौदह को हमने ना चार सूत्र में बांध दिया है। कितने सूत्र में? चौदह को चार में, तो इसको हम चार पॉइंट में खत्म कर देंगे। चार कॉन्सेप्ट में बोलूंगा, इस चार कॉन्सेप्ट में सब खत्म। और ये दस जो है वो तीन कॉन्सेप्ट में खत्म हो जाएंगे, इस पूरे चार के लिए एक कॉन्सेप्ट, ठीक है। बहुत ध्यान सुनना। अब हमने क्या बोला था आपको, हमने कहा था सुनो ऐसा है कि जब भी इज इक्वल टू का कंपैरिजन किसी दूसरे सिंबल से होगा, दूसरा वाला सिंबल विजेता होगा, मतलब यहां का आउटपुट क्या होगा, A is greater than C. अब इसी कॉन्सेप्ट से दस में से चार, इस दस में से चार खत्म हो जाएगा। जैसे कि इज इक्वल टू का कंपैरिजन किसी भी दूसरे सिंबल से होगा, दूसरा सिंबल आउटपुट होगा, तो output will be A is greater than और इक्वल टू सी, ठीक है भाई। इज इक्वल टू का कंपैरिजन किसी दूसरे सिंबल से होगा, दूसरा वाला सिंबल आउटपुट होगा, A is less than C. Is equal to का कंपैरिजन दूसरे किसी सिंबल से होगा, आउटपुट जो होगा दूसरा वाला सिंबल होगा, A is less than और इक्वल टू सी। बात खत्म, इस एक कॉन्सेप्ट पे ये चार खत्म, ठीक है। चलिए सेकंड कॉन्सेप्ट, जब भी कभी एक ही डायरेक्शन में सिमिलर सिंबल आपस में फाइट करेंगे, एक ही डायरेक्शन में सिमिलर सिंबल, एक ही डायरेक्शन में सिमिलर सिंबल फाइट करेंगे, एक ही डायरेक्शन में सिमिलर सिंबल फाइट करेंगे, तो वही वाला सिंबल जो है आउटपुट होने वाला है। ए इज, मतलब यह ये लिख लीजिए, जो भी कर लीजिए आप, A is less than और equal to C, A is less than C, A is greater than C, A is greater than और इक्वल टू सी।
समझ दो पॉइंट्स हमारा ये आठ खत्म हो गया। तीसरा कॉन्सेप्ट अभी भी डिस्कस किया हम लोगों ने, समान दिशा में वास्तविक और संभावित सिंबल जब फाइट करते हैं, ये आपस में फाइट करेंगे तो आउटपुट क्या हो जाएगा आपका, हमेशा वास्तविक सिंबल, मतलब डेफिनेट और इनडेफिनेट सिंबल एक ही डायरेक्शन वाले अगर फाइट करेंगे तो हमेशा डेफिनेट सिंबल आउटपुट होगा, हमेशा डेफिनेट सिंबल आउटपुट होगा। तो इस तीन बात से आपका ये चार दस खत्म हो गया। इसको बोलते हैं कॉन्सेप्ट का ताकत। आपने क्या किया, रट्टा नहीं मारा, आपने कहीं से भी रट्टा नहीं मारा, आपने क्या किया, डिस्कस किया और समझा चीजों को। उस तीन जो हमने डिस्कशन किया था पिछले स्लाइड में, उस तीन डिस्कशन से ये दस खत्म हो गए। वही तीन डिस्कशन थे ना भाई। अरे अरे दोस्त देखो ना यहाँ पे, एक मिनट, यही तीन बात है ना, इस तीन से अलग कहां बात किया हमने, इस तीन कॉन्सेप्ट क्या हुआ, दस खत्म हो गया। और वो पूरे के पूरे inequalities में जो आप कंपैरिजन करने जाएंगे, आप मतलब पांच हजार सवाल लगाइए आप या पांच लाख सवाल लगाइए आप, हम कह, हमारे कहने का मतलब है कि इस चौदह कॉम्बिनेशन ऑफ कंपैरिजन से बाहर कुछ होने वाला नहीं है, पता है अपने को। उसमें दस जो है खत्म हो गया, दस मतलब वो तीन खत्म हो गया जो हमने इससे पहले डिस्कस किया था। This is the beauty of this is the beauty of basic concept, ठीक है ना। Now will talk about this four expressions here, ठीक है, बहुत ध्यान से। ये चार एक्सप्रेशन आपको यहां नजर आ रहे हैं, इन चार एक्सप्रेशंस को अगर ऑब्जर्व करें तो एक सिमिलैरिटी है इस सभी में, एक सिमिलर चीज है। एक सिमिलर चीज क्या है, ये तमाम अभी तक जो भी हम डिस्कशन कर रहे थे यहाँ पे सभी सिंबल्स जो हैं समान दिशा में, या तो न्यूट्रल मतलब इज इक्वल टू के साथ था या तो जो भी था, कहीं उल्टा उल्टा सिंबल नहीं रखा हुआ था। इन तमाम सिंबल्स में क्या, इन तमाम एक्सप्रेशन में क्या दिख रहा है कि ये और ये आपस में उल्टा सिंबल कैरी कर रहा है, ये और ये उल्टा सिंबल कैरी कर रहा है, ये और ये आपस में उल्टे डायरेक्शन में सिंबल्स हैं, ये आपस में उल्टे डायरेक्शन में सिंबल है। नंबर ऑफ सिंबल से मत जाना, बहुत सिंपल समझना, एक कॉन्सेप्ट या इन सभी को एक, एक लाइन बोलना इनके बारे में, क्या बोलना, symbols are present in opposite direction, ठीक है ना, symbols are present in opposite direction and when this particular situation will occur, we will be very much clear that the no relation will be uh, defined between this A and C. We cannot define any relation between A and C. We cannot establish any relation between A and C. अर्थात इसी बात को अब हिंदी में करेंगे हम लोग कि जब भी कभी ऐसा सिचुएशन उत्पन्न होगा जहां पर सिंबल्स उल्टे उल्टे दिशा में लिखे होंगे, किसी दो एलिमेंट के बीच में, तीन एलिमेंट के बीच में, जैसा कोई भी नजर आए, या दस एलिमेंट के बीच में जहां पे कॉमा नहीं है, मतलब एक ही सांस में दिख रहा है आपको, यहाँ उल्टा सिंबल है। उल्टा सिंबल का मतलब होता है नो रिलेशन का क्रिएशन, ठीक है ना। सो नो रिलेशन जब होगा तो हमें आंसर कैसे लिखना पड़ेगा। नो रिलेशन मतलब जैसे कि हम चिंटू और पिंकू में कोई रिलेशन नहीं जानते थे, तो हमने उत्तर क्या दिया था, जल्दी से बताना। हमारे पास चिंटू और पिंकू के बारे में कोई रिलेशन का मतलब उनका क्या वजन का मामले में क्या जो भी हमसे पूछा गया तो उनका वेट बताओ किनका ज्यादा है। हमें जब कुछ नहीं मालूम था तो हमने क्या कहा था, हमने कहा था कि या तो चिंटू ग्रेटर होगा पिंकू से, या तो चिंटू लेस होगा पिंकू से, या तो चिंटू बराबर होगा पिंकू से। Same thing will happen here that हमारे पास ए और सी के बारे में कुछ भी नहीं मालूम है, बिकॉज सिंबल्स उल्टे हैं। जब भी सिंबल्स उल्टे होंगे तो यहां पर ए और सी के बारे में क्या बोलेंगे, हम बोलेंगे हमें कुछ नहीं पता। यहां क्या बोलेंगे, बोलेंगे हमें कुछ नहीं पता। हमें क्या बोलेंगे यहां पर, हमें कुछ नहीं पता। यहां क्या बोलेंगे, हमें कुछ नहीं पता। पूरा क्या बोलेंगे, हमें कुछ नहीं पता। कुल मिला के क्या बोलेंगे, हमें कुछ नहीं पता। ऐसा नहीं बोलेंगे भाई, कुल, कुल मिला के तुम्हें बहुत कुछ पता चल चुका है। मुद्दे पे आओ। तो इसको मिला के हम क्या बोल रहे होंगे यहाँ पे कि इस सिचुएशन में हमें जो लिखना होगा यहाँ पर ये लिखेंगे कि रिलेशंस के नॉट बी डिटरमाइंड। क्या लिखेंगे हम यहाँ पर, यहां लिखते हैं बिकॉज यहां तो लिख नहीं सकते। So relation can't be established between A and C, है ना? Relation cannot be established between A and C. Hence, hence the answer oblique conclusion between A and C will be in possibility. Possibility. इसी पॉसिबिलिटी को हम लोग क्या कहते हैं, प्रेजेंटेशन कहते हैं आइदर और का। मतलब एक केस आइदर का यहां से बन जाता है। वी हैव टू केसेस, तो एक केस यहां से उत्पन्न होता है, उसको बोलते हैं हम लोग आइदर और केस। आइदर के दो सिचुएशन है, एक सिचुएशन कहां से उत्पन्न होगा, कैरी होगा, ऑकर होगा, तो यहां से होगा जब उल्टा सिंबल होता है। ठीक है, इतनी बातें क्लियर हुई, यहां तक की बातें अगर क्लियर हुई हैं तो बोलिए हाँ, कैसे कंपैरिजन करना है, कैसे किसका आउटपुट आएगा, क्लियर है। हम लोग सवाल पे जाने से बस थोड़ी थोड़े दूर हैं, मतलब बिकॉज सवाल पे जाने से पहले हमारे पास एक छोटा सा काम बचा है, वो है डिस्कशन ऑफ आइदर और। सो एक बात हमेशा बोलूँगा। अच्छा, एक बच्चा कह रहा है सर ए और बी में के बीच में हो सकता है ना सर। हाँ, अरे दुष्ट, कहीं हमने ए और बी में निकाला है क्या? ए और बी में निकाला है क्या? ए और बी में क्यों निकाला यहाँ पर? अच्छा यहाँ कुछ नहीं तो ए में ए और बी में निकालते हैं। ए और बी में तो निकला ही हुआ है भाई। ए और बी में बोला है ग्रेटर है, ए और बी में बोला है ग्रेटर है, ए और बी में बोला है लेस है, ए और बी में बोला है ग्रेटर, तो मतलब दिख रहा है बे, क्या बैंकर बनेगा रे तू, दुष्ट है पापी। ठीक है, तो इसी को कई लोग बोलते हैं सीएनडी भी बोलते हैं, सीएनडी सर, मतलब सीएनडी नहीं बोलना चाहिए असल तौर पे, इसका जवाब सीएनडी नहीं है, मतलब इसका एक मतलब होता है दे, जवाब देके भागने वाला सिचुएशन जो है उसमें सी एन डी बोल सकते हैं कि हम बच के निकलना है, बस बोल देना है कुछ, तो सी एन डी बोल दिए। लेकिन असल तौर पे this is the thing which you should say in this context. मतलब इस सिचुएशन में आपको जो बोलना चाहिए वो ये बोलना चाहिए कि साहब हम ए और सी में कोई रिलेशन नहीं बता सकते, और जब रिलेशन नहीं बता सकते तो भाई साहब एक ही तरीका इसके उत्तर करने का है, वो है आइदर और, मतलब संभावना में तीनों सिंबल को रख दो तो हम बोलेंगे हाँ ये तीनों में से कोई एक बात तो हो ही जाएगा। गेटिंग माय पॉइंट? ठीक है ना, क्लियर है? Okay, so now will talk about either और। तो पहले मैं यहाँ पे इस पे, चलो एक बार इसको पढ़ ही देता हूँ। देखो हमने सिलोजिज्म के समय भी हमने तीन कंडीशन दिया था आपको, कंडीशंस फॉर आइदर और। हमने वहां भी बताया था कि either or is nothing but the, uh, situation और you can say presentation of possibility within a boundary, और you can say being in no एक सर्टन सर्कमस्टांसेस में हम जाके संभावनाओं को जब छेड़ते हैं या उसके बारे में बात करते हैं तो मुझे आइदर कह देते हैं। This is the thing. अगर आप समझते हैं तो इतनी तब इस तरह से बात कर पाएंगे, नहीं समझते तो, तो आइदर एक कंडीशन है, एक केस है, we have, uh, either cases and neither cases, ये सब तो लोग ऐसे, लेकिन आप अगर डीप में घुस के समझते हैं तो बोलेंगे भैया कि either is what, either is just just situation of possibility being in a boundary, that's it, nothing else. ठीक है ना। So now we have the first condition which is always common, whether we'll talk about, uh, syllogism, we'll talk about inequalities, in both the topic at least. हम जब भी आइदर की बातें करते हैं तो both the elements of two conclusions given, uh, must be same. भाई एलिमेंट कॉमन होंगे तब तो हम बोलेंगे ना, ठीक है ना। सेकंड की बात करते हैं, both the conclusions must be wrong individually. ये दोनों ही पॉइंट्स आपने सिलोजिज्म में भी कंडीशन के तौर पे पढ़ा है। ये दोनों ही चैप्टर जो है ना बहुत क्लोज है आपस में, बहुत क्लोज चैप्टर है ये, और आपका सिलोजिज्म जो है बहुत तालमेल बिठा के चलते हैं, मतलब बहुत सारे कॉन्सेप्चुअल डिस्कशन में भी आप इस चीज को कर सकते हैं, ठीक है ना। <clears throat> एक बच्चे का आ रहा है सर नंदा सिंह कह रहे हैं मेन का यहाँ कोई, मेन का यहाँ इनइक्वलिटी वाले क्वेश्चन और कॉन्सेप्ट नहीं समझाया जाएगा क्या सर? देखो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे हम आ, सही मायने में देखें तो हम यहाँ पे कॉन्सेप्ट बिल्डिंग कर रहे हैं। कॉन्सेप्ट मेन का प्री का नहीं होता। ये कॉन्सेप्ट जो हम डिस्कशन कर रहे हैं ये प्रीलिम्स के लिए भी है और मेंस के लिए भी है, बस ये वाली बात है। कॉन्सेप्ट प्रीलिम्स का और मेंस का थोड़ी होता है, सवाल होता है प्रीलिम्स और मेंस का, कॉन्सेप्ट तो सबके लिए कॉमन है, एक है, ठीक है ना। चलिए तो ये दो कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। थर्ड क्या कहता है, collectively both the conclusions should satisfy the given statement. जो दोनों निष्कर्ष नीचे में रहेंगे वो दोनों मिला के हमारे गिवन स्टेटमेंट को सेटिस्फाई कर देना चाहिए, यही वाली बात है बस, ठीक है। डू नॉट स्पैम प्लीज। अब एक बात समझिएगा, मैं आपको यहाँ मिला रहा हूँ inequalities और सिलोजिज्म का समागम। देखिए आप, आप भी कहेंगे सर क्या बात है, मतलब ऐसा भी है क्या? आपने सिलोजिज्म पढ़ रखा है ऑलरेडी, तो हम यहाँ पे ड्रॉ कर रहे हैं। आपके सामने अगर ऐसा रखा जाए some A are B some B are C, ठीक है। और निष्कर्ष पूछा जाए आपसे, अभी ताजा ताजा आपने पढ़ रखा है, सम ए आर सी, क्या बोलेंगे आप? आपसे पूछा जाए नो ए आर सी, क्या बोलेंगे आप? या फिर आपसे पूछा जाए ऑल ए आर सी, क्या बोलेंगे आप? इसको अलग अलग देखिएगा प्लीज, आइदर मत घुसा दीजिएगा अभी प्लीज, मैं नहीं चाहता कि अभी बोले sir some no element common sir first second either, ऐसे नहीं बोलना, ओवर स्मार्ट नहीं बनना है, ठीक है ना, ठीक है ना, क्लियर है। तो फोर्थ यहां पे है, आ, क्या बच गया, some not, some A R not C, ऐसा कुछ लिखा गया आपके सामने। तो इसमें क्या उत्तर करेंगे आप, है ना? सब में वो क्या बोलेंगे, सर रॉन्ग है सर, सर रॉन्ग है सर, सर रॉन्ग है सर, सर रॉन्ग है सर, ऐसे ही बोलेंगे ना आप, ठीक है। अब यहां पे आ जाओ, A is greater than B less than C, निष्कर्ष A is greater than C, A is equal to C, A is, क्या मास्टर बनेगा रे तू, हैं इधर आ, अरे आजा भाई, हाँ, या फिर A is equal to C. बहुत ध्यान से, यहां भी क्या है, ये सब गलत है, बहुत ध्यान से सुनने का ये बात है। नहीं आता यूट्यूब पे, यूट्यूब पे या कई जगह पे अपने रील्स वील्स में, ये वो बातें हैं जो आपको कोई नहीं बताएगा। <laughs> तो एग्जैक्टली कुछ ऐसा ही सिचुएशन है ये जो अभी आपके स्क्रीन पे है, ठीक है ना। इन दोनों में भयंकर रिलेशन है। अभी जो दोनों चीजें ड्रॉ की गई हैं, very close, they are very close to each other, conceptually they are very close, बहुत बहुत नजदीक है आपस में ये कॉन्सेप्चुअली, ठीक है। <clears throat> सो, लेकिन अब जैसे ही आपसे बोल दिया जाए, बोल दिया जाए ऐसे कि सुनो ऐसा है, इज अ पॉसिबिलिटी लगाएंगे तो क्या बोलोगे आप? बोलेंगे सही। इज अ पॉसिबिलिटी लगाएंगे तो क्या बोलोगे आप? हम बोलेंगे सही। इज अ पॉसिबिलिटी लगाएंगे तो क्या बोलोगे आप? सही। इज अ पॉसिबिलिटी लगाएंगे तो क्या बोलोगे आप? सही। क्यों? बिकॉज हमारे पास ए और सी में कोई रिलेशन नहीं था। संभावनाओं में सारी बातें प्रबल हैं, संभावनाओं में सारी बातें प्रबल हैं। बोलो भैया ऑल इज वेल हैं। तो संभावनाओं में अगर सारी बातें प्रबल हैं तो हम संभावना लगाने के बाद हम लोग क्या किए, पार हो गए। ए और सी में हमने बेड़ा पार कर लिया। ए और सी में संभावना है, हाँ है। सम, दोनों ए और सी पर में प्रतिबंध दुश्मनी है, हाँ है संभावना में। सभी ए सी है संभावना में, हाँ है। तुम ए और सी में कुछ भी बोल दो बे, अगर तुमने ऐसा लगा ही दिया है, जब संभावना ही जस्ट लाइक कट्टा लगा हुआ है, हाँ हाँ ले जाओ सब ले जाओ, वही वाली बात है। अगर रिलेशन नहीं है तो अगर रिलेशन नहीं है, if there is no relation, will will of course accept everything about this two element about which we are not, we were not aware of anything. हम कुछ नहीं पता हमें, ऑफ कोर्स संभावना में सारी बातें प्रबल है, ठीक है। सो, इसी बात पे बोलो, मैं कुछ और बोलना चाहता हूँ, मैंने बोल दिया ऑल इज वेल बोल दो, बिकॉज यू नो ये ओपन प्लेटफॉर्म है, तो आजकल वैसे भी बहुत जल्दी लोग आहत हो जाते हैं, तो मैंने बहुत सिंपली कह दिया कि भैया ऑल इज वेल, ठीक है। चलिए अब यहां पे आते हैं, इसको हम रिलेट करते हैं यहां से। ए और सी में कोई रिलेशन है? नहीं है। क्या बोलेंगे हम? बोलेंगे संभावना में सही है, लेकिन संभावना inequalities में क्या है? संभावना एग्जैक्टली वही है जो हमने चिंटू और पिंकू के बारे में बातें करी थी, एग्जैक्टली वही है संभावना। दैट मींस अगर इस इज इक्वल टू को उठा के यहां से एडजस्ट कर दो कहीं पे, कहां, यहां लिख दो। अब ये क्या हो गया संभावना? संभावना क्या था इसमें भाई? इसमें संभावना यही तो था कि देखो सुनो, ऐसा है कि या तो ए जो होगा सी से बड़ा होगा या तो छोटा होगा या तो बराबर, ये तीनों में से कोई बात कह लो, उसी को हम कह देते हैं यहाँ पर आइदर और, ठीक है ना। देखो मैं जानते हो यहाँ पे भी ना आइदर बनाना चाह रहा था, लेकिन मैं सोचा कि छोड़ दो अभी आप कंफ्यूज ना कर जाओ। लेकिन हाँ, ये दोनों सिचुएशन जो है कॉम्बिनेशन में आपस में आइदर हो जाएंगे, ये को दोनों कॉम्बिनेशन आपस में आइदर हो जाएंगे, ठीक है ना। Some not and all and some and no, ये आपस में आइदर आइदर हैं, इसको हम अलग से डिस्कस करेंगे हम अपने जब banking AVENGERS बैच में, जब आप मुझे याद दिलाना। फिलहाल यहाँ समझो, इज इक्वल टू को यहाँ सेलेक्ट करो तो भी आइदर और, यहां से हटा के यहां सेलेक्ट कर दो तो भी आइदर, दोनों जगह इज इक्वल टू नहीं चलेगा, दोनों जगह नहीं चलेगा, बात समझना, दोनों जगह नहीं चलेगा। कहीं इसी एक जगह पे इज इक्वल टू को लाके पटक दो तो हो जाएगा आइदर और। क्यों? बिकॉज हम ए और सी के बारे में कुछ नहीं जानते हैं, लेकिन यहां पे हम इज अ पॉसिबिलिटी वर्ड तो नहीं जोड़ सकते। यहां हम बोल सकते हैं कि या तो ए ग्रेटर होगा सी से, या तो ए सी से छोटा होगा, या तो ए और सी बराबर होगा, बस इतना ही हो सकता है, ठीक है ना। <laughs> ठीक है ना। I hope you got the idea. So this is how, this is one of the presentation of either or actually. ये एक प्रेजेंटेशन है आइदर और का। अब देखिए कैसे ये बात कहां मैं लेके चल रहा हूं, मतलब अगर ऐसे कहीं उल्टा सिंबल दिख गया और यहां ऐसे तीनों सिंबल का तीनों सिंबल दिख गया तो आइदर है, और मान लो ऐसे कोई लगा के भेज दिया तो बोला नाइदर है, बात खत्म है। इसी को कई लोग बोलते हैं कि नाइदर का भी एक केस होता है। कई बच्चे हमारे पास लेके आते हैं, सर आप तो सर आइदर केस पढ़ा दिए, लेकिन आप बनाते बहुत ज्यादा हैं सर, आपने नाइदर केस पढ़ाया नहीं सर। अब हमने कहा भैया नाइदर भी केस होता है साला, इतने साल मालूम ही नहीं चला। अब वो बच्चा बोलेगा सर मैंने तो फलाना फलाना एक्स वाई जेड सिंघम सर से पढ़ के आए थे और वो तो सर नाइदर केस भी पढ़ाए हैं। But there is nothing like neither case. जब दोनों गलत हो गया और आइदर नहीं लग रहा है उसको नाइदर कह देते हैं, सिंपल सी बात है, इतना कॉन्सेप्ट ये समझना। अब जैसे यहां पर हमारे पास ये हो गया, या फिर इस, इस केस में हम क्या बोलेंगे नाइदर नॉर, या फिर हमारे पास ये दोनों में से कोई भी नहीं है, ना इज इक्वल टू यहां लगाया ना यहां लगाया, सिचुएशन यही है तो ये भी नाइदर हो गया। लेकिन जब यहां पर लगा देगा तीनों सिंबल दो निष्कर्ष में जहां पे एलिमेंट कॉमन है, तो भैया वहां पर हमारे इंडिविजुअली तो ये गलत बोलेंगे हम, अकेला निष्कर्ष पहला क्या है तो बोलेंगे भैया हमें क्या पता, ए और सी में हमें रिलेशन ही नहीं पता है। इंडिविजुअली दूसरा क्या है हमें क्या पता, दोनों इंडिविजुअली गलत है, लेकिन तीनों हम अगर देखेंगे तो हम ए और सी के बारे में तीनों हम बात जो संभावनाओं हैं, संभावनाएं हैं उनको हम व्यक्त कर पा रहे हैं, इसीलिए हम क्या कहते हैं ईदर फर्स्ट और second follows. This is actually all about either or cases. तो यहाँ पर हमने इस केस के बारे में बात किया अभी, जो केस टू था ना, इसके बारे में हमने चर्चा कर लिया अभी, आपको पता चल जाएगा, चल गया होगा आई थिंक। हाँ। अरे बोलो ना रे, बोलता ही नहीं है कोई, बोला करो यार, देखो बोलोगे तो सब ठीक रहेगा। ओके, सब बढ़िया है, ठीक है, ठीक है, हाँ चलो अब हम केस वन को पटकते हैं। और केस वन के बारे में भी हमने ना एक जगह चर्चा कर लिया था, वैसे आपको नहीं ध्यान गया होगा, हम ध्यान कराएँगे, आइए, ठीक है। अच्छा पहले बेसिक पकड़िए, इज इक्वल टू और किसी दूसरे सिंबल में कंपैरिजन होता है तो आउटपुट क्या होता है? जोर से बोलना एकदम, जहाँ बैठे हो वहीं पे, घर वाले कूट देंगे वो अलग बात है, लेकिन फिर भी चिल्ला दो एक बार, क्या होगा? तो भैया दूसरा वाला सिंबल आउटपुट होगा, जोर से बोलो, ठीक है। तो इज इक्वल टू का कंपैरिजन किसी, अब देखो बेसिक का कितना कितना फायदा है बेसिक सीखने का, कि इज इक्वल टू यहां भी कॉन्सेप्ट में आ गया, आइदर का केस वन डिस्कस कर रहे हैं, वहां फिर से आ गया कॉन्सेप्ट। इज इक्वल टू का कंपैरिजन किसी दूसरे सिंबल से होगा, आउटपुट क्या होगा? तो दूसरा वाला सिंबल होगा। मैंने कहा ठीक है भाई, बर्दाश्त कर लिया तुम्हारी बात, मान गए, चलो यार तुम्हारी बात मान गए। दैट मीन्स कि क्या आउटपुट हो जाएगा, ग्रेटर देन और इक्वल टू आ जाएगा। फिर बेसिक पे चलो, सारा कुछ है तो भैया बेसिक में ही, ऑर्गेनिक ही सब कुछ है। नॉर्मल सब्जी से महँगा ऑर्गेनिक बिकता है, चूरन से ज्यादा भैया कॉन्सेप्ट पे ध्यान दिया करो, जमाना ऑर्गेनिक वाला है, बता दे रहा हूं मैं। अब देखो मैं एक और टर्म बोलने वाला हूं अभी, इसको क्या बोलते हैं हम लोग, डेफिनेट सिंबल कि इनडेफिनेट सिंबल? जल्दी से क्या बोलते हैं इसको हम लोग, डेफिनेट सिंबल, ठीक है ना, इसको बोलते हैं डेफिनेट सिंबल या indefinite symbol? Indefinite symbol of course. इसे हम क्या बोलते हैं, इनडेफिनेट सिंबल, इनडेफिनेट सिंबल बॉल, जो भी बोलना बोल लो, तो इनडेफिनेट सिंबल बोलते हैं अपन इसको, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। इनडेफिनेट सिंबल का मतलब ही क्या होता है, मतलब संभावित सिंबल, संभावना, संभावित, संभावना, संभावना, लेकिन दायरा है इसमें कि भैया देखो या तो ग्रेटर है या तो इज इक्वल टू है। इस सिंबल को खुद ही हम प्रोनाउंस जो करते हैं वो ऐसे करते हैं, ग्रेटर देन और इक्वल टू, और पे ध्यान देना, ग्रेटर देन और इक्वल टू, मैं वो बना रहा हूं ना देखो, ग्रेटर देन और equal to, that is the thing. That means कि इसी को तोड़ दो दो चीज में तो आउटपुट क्या हो जाएगा, ये इंडिविजुअली गलत है बिकॉज ए और, अरे रुको तुम कहां जा रहे हो, माइक भी जो है परेशान हो गया। <clears throat> हम्म, तो ए और सी में हमने क्या बोला कि यार या तो ग्रेटर होगा या तो आउटपुट क्या निकला पहले इन दोनों में, तो ग्रेटर नॉट इक्वल टू, इसको तोड़ देंगे भाई, ग्रेटर या तो इक्वल टू, तो ग्रेटर हमने यहां रख दिया, इज इक्वल टू यहां रख दिया, तो इन दोनों में आउटपुट तो हम ग्रेटर नहीं बोल सकते ना, तो अकेले ये गलत हो गया। इज इक्वल टू भी नहीं बोलते, ये बोल सकते ए और सी में भाई, because greater not equal to output, तो इज इक्वल टू अकेले नहीं बोल सकते, इसको भी काट दीजिए। लेकिन कलेक्टिवली जब देखेंगे इसे हम लोग, यही कंडीशन थ्री था आपका, जब इसे हम कलेक्टिवली देखेंगे तो क्या बोलेंगे भैया ये जो है ना स्टेटमेंट को सेटिस्फाई कर रहा है भाई, सेटिस्फाई कर रहा है, इसमें कोई शक नहीं, they are actually satisfying the statement.
बेचारे बहुत अच्छे हैं, बहुत भले मानुस हैं, सेटिस्फाई कर रहे हैं। तो कल को हमेशा ध्यान रखना कि कभी ऐसा आ जाए कि A is less than और इक्वल टू सी कहीं आउटपुट आ रहा हो, तोड़ के दो निष्कर्ष में लिखा हुआ है A is less than C, A is equal to C, तो these are individually wrong but they are either और, they are either और। I hope you got the idea everyone. एक और चीज समझिए, कोई लिख दिया कि भैया ए इज, नो, ऐसे नहीं, बकलोल इंसान है, ऐसे लिख दिया कोई A is not equal to B is equal to C, इसका आउटपुट क्या होगा? तो A is not equal to C output, कोई दिक्कत नहीं। अब कोई लिख दिया निष्कर्ष में A is greater than C और दूसरा निष्कर्ष लिख दिया A is less than C, क्या बोलोगे? ये आइदर है कि नहीं है? जल्दी से। पैसा आया है? अरे हाँ हाँ, चालीस रुपये अठारह पैसा। <laughs> अरे मत भेजा करो भैया, फ्री क्लास है। <laughs> ओहो, आठ बज के पांच मिनट हो गया। अच्छा, एक बच्चे का आया कि सर <clears throat> यहां आइदर होगा ना, नाइदर होगा। अरे बकलोल प्राणी, दुष्ट, नालायक, इसीलिए बोलते हैं कॉन्सेप्ट पकड़ो। सबके आंसर आया है नाइदर नॉर। एक्चुअली ये क्या है भैया आपका आइदर है यहां पर, यही तो बोलते हैं, यही सब बातें तो हैं, आइदर है। अभी तो बहुत कम बताया मैंने, अभी तो बहुत कुछ सीखना बाकी है, ये तो छोटा मोटा भी गणित दे रहे हैं यहाँ पे, ठीक है ना। आइदर है ये, कैसे आइदर है समझना, क्योंकि नॉट इक्वल टू भी किस खेमे में आया था, किस खेमे में गया था नॉट इक्वल टू, तो हमने कहा भैया वो भी जो है इंडिफिनिट वाले में गया था। इंडिफिनिट का मतलब क्या था? नॉट इक्वल टू को जब तो सारे प्रूफ है हमारे पास, बिना प्रूफ हम चलेंगे ही नहीं, तुम लोग पे भरोसा ही नहीं कर सकते अपन। कहाँ गया? अरे मिटा दिया था क्या? ओ सॉरी, लेकिन हाँ वीडियो में होगा, वीडियो में होगा प्रूफ, दिक्कत नहीं लेने का। हाँ यहाँ देखो एक प्रूफ हल्का सा है हमारे पास, नॉट इक्वल टू को मैं तोड़ के लिखा भी था कहीं पे, हटा दिया हमने, लेकिन नॉट इक्वल टू अब लिख देते हैं अभी। नॉट इक्वल टू का मतलब क्या था, या तो ग्रेटर या तो लेस, सिंपल सी बात है, ठीक है ना। So this is how not, यहां का आउटपुट क्या निकल के आया, not equal to. Not equal to क्या लिख सकते हैं, ग्रेटर लेस लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं? ग्रेटर और इक्वल टू को क्या ग्रेटर और इक्वल टू लिखते थे ना, लेस इक्वल टू को हम क्या लिखे, लेस और इक्वल लिखे ना, वैसे नॉट इक्वल टू को ग्रेटर और लेस लिख दिए, नो डिस्कस में आइदर। ये कॉन्सेप्ट पकड़ने वाले लोग हो गए, ये कॉन्सेप्ट पकड़ने वाले लोग हो गए। कॉन्सेप्ट पकड़ता है वो समझ जाएगा, अच्छा अच्छा हाँ सर ये भी तो आइदर ही है, उसी को तो तोड़ दिया दो बातों में, ठीक है। तो कुल मिला के आज की सभा यहीं पर स्थगित की जाती है, लेकिन ध्यान रखिएगा कि एक बच्चे का सवाल है उसका जवाब दे दूं कि sir what is the difference between YouTube and paid class. एक सवाल ये आया है, सर यहाँ भी तो आप इतना कुछ बता देते हैं, इतना क्यों बता रहे हैं आप यहाँ पे, मेरे पास तो पेड क्लास है सर, आप इतना बता दीजिएगा यहाँ पे तो सर मेरे को क्या फ़ायदा होगा।
पता है, मतलब बीइंग अ टीचर, हम यूट्यूब पे हो या पेड पे हो, जब हमें पढ़ाने का मौका मिलेगा तो हम कैची नहीं लगाएंगे, इसमें कोई शक नहीं है। हाँ, आप अगर अच्छे से पढ़ रहे हैं तो यहाँ ही पढ़ा देंगे हम, लेकिन एक दिक्कत होती है यूट्यूब पे कि हमें नहीं पता होता है कि हम यूट्यूब पे कब इसको कैरी कर सकते हैं, बिकॉज हमारी जिम्मेदारी यहाँ पर नहीं है। हम यहाँ पे इंस्ट्रक्शन, हमारे पास अगर अभी नोटिफिकेशन आएगा तो हम बंद कर देंगे इस क्लास को, वहाँ कुछ और चल रहा होगा फिर। That is the difference. दूसरा चीज़, हम एक जिम्मेदारी वाली फीलिंग आती है जब हम एप्लीकेशन पे होते हैं कि हाँ इतना, उसमें और इंटेंस में, अभी तो अभी इससे भी इंटेंस होगा, इतना भी एक घंटे में थोड़ी वहाँ कौन, आप जब inequalities का लेक्चर वन करना, वहाँ पे आप inequalities का लेक्चर वन करना और देखना कि क्या इतनी ही बातें होंगी, और थोड़ा सा हो जाता है, वो हो आ ही जाता है कि थोड़ा और डिस्कस करना, कुछ और बातें बतानी है। लेकिन लगभग हम यहाँ बता चुके हैं सब कुछ, फिर भी कुछ और इंटेंस चीज़ें, कुछ और लिखवाने वाली बातें, बहुत कुछ होंगी। तो ऐसा मत बोलिए डिफरेंस नहीं, डिफरेंस तो होता है। मेन डिफरेंस होता है रिदम का, जिससे सारा खेल पलटता उलटता है। सारा खेल किसका है, ठीक है ना। सो, बस मुझे एक चीज का बहुत अफसोस है, ये जो सवाल आप करते हैं ना कि यूट्यूब और पेड, मैं बस इतना ही बोलूंगा, प्लीज अपने घर में भी ना जो टेंथ कर रहे हैं उनको बोल दीजिएगा कि टेंथ का डिग्री यूट्यूब से ले लो, ट्वेल्थ का डिग्री यूट्यूब से ले लो और पढ़ के ले लो, और ग्रेजुएशन भी यूट्यूब पे ही कर लो। वहां पे कहाँ चले जाते हैं सब, वहां पे क्यों आवाज़ नहीं उठती आपकी? वहां के टीचर्स जब नहीं पढ़ाते हैं कॉलेजेस में तो वहां पे आवाज़ सबकी दबी रहती है। यहाँ तो सोचिए टीचर जहां मिल रहा है वहीं पढ़ा रहा है, यूट्यूब पे मिल रहा है वहां भी पढ़ा रहा है, पेड में वहां भी पढ़ा रहा है, और बहुत बहुत अच्छा डिफरेंस है, बहुत चौड़े में डिफरेंस है। जिसको डिफरेंस समझ में ना आए नहीं आए, इसलिए नहीं बोल रहा हूं मेरा पेड कोर्स है, मेरा ये है, क्योंकि है जो है सो है। यूट्यूब की कहानी आपको पता ही है, यूट्यूब पे हम क्या करते हैं, हम पढ़ा रहे हैं पढ़ा रहे हैं, और जब कोई नोटिफिकेशन आएगा तो हमें पढ़ाना पड़ेगा, बिकॉज फिर उसकी जनता बोलेगी सर आप हमको नहीं पढ़ा रहे हैं, क्योंकि हमें तो एक घंटा मिलता है यूट्यूब पे आने के लिए। लेकिन हम एप्लीकेशन पे शायद हम ज़्यादा पढ़ा रहे होते हैं, बहुत घंटे पढ़ा रहे होते हैं, अलग अलग बैचेज होते हैं वहाँ पे, तो बिग डिफरेंस। गुरुजी आठ दस हो गया है, बाबा की जय हो। <laughs> सॉरी सॉरी आठ नौ हो गया सही में। पेड बैच में सवाल जो आते हैं वो दोनों ही लैंग्वेज में होते हैं, इंग्लिश और हिंदी। यहाँ भी हम लेके आते हैं, यहाँ तो मोस्टली क्विज, जल्दी से क्विज शुरू करेंगे यहाँ पे, ठीक है। फिलहाल चलते हैं, आज की बातें ही रखते हैं। Thank you so much, bye bye, take care, study well, blessings. और कल मिलेंगे सुबह ग्यारह बजे आपको जॉर्डन बाबा, कहाँ पे, इस बैच में BANKING AVENGERS बैच शुरू हो चुका है, आज से टॉपिक स्टार्ट हो चुका है इस बैच में। सो इस बैच में आप एनरोल करने के लिए मेरा रेफर कोड इस्तेमाल कर सकते हैं वाई वन डबल एट। बाकी इस बैच को आप बैंक महापैक या बैंक महापैक प्लस या फिर अड्डा के महापैक, हर जगह इस बैच को आप देख सकते हैं। आपके पास कोई भी महापैक इनमें से है तो उसके अंदर नजर आएगा, आप सर्च कर लीजिएगा लाइव क्लास में जाके तो आपको नजर आ जाएगा। अलग अलग दिखाई देगा वहाँ पे आपको, Reasoning का अलग कोर्स दिखाई देगा, अंदर से तोड़ा होगा लेकिन तीनों लाइन से रहेगा, ध्यान रखिएगा। सो ये आपको बैंक महापैक के अंदर दिख जाता है, ठीक है ना।
सो बैंक महापैक बुक किट के अंदर होगा, सबके अंदर है ये चीज़ें, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बाकी साइनिंग ऑफ, जिनको जिन्होंने नहीं लिया एनरोल कर सकते हैं, अभी भी बैंक महापैक एनरोल कर सकते हैं, या तो आप बैच ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, कुछ भी मतलब बैच अगर ये लेंगे आप तो भी इसके अंदर होगा वो चीज़, ठीक है। Signing off, thank you, bye bye. Do comment me and tell me how was the class and बाकी कि कैसा रहा आपका, uh, क्या डाउट रहा, कुछ डाउट अगर है या फिर कोई और डाउट है तो आप पूछ सकते हैं, ठीक है। Signing off, thank you, bye bye. यहाँ से जंप करके आपको सीधा चलना है जॉर्डन सर के क्लास में, पहुंचिए वहाँ पे, मैथ्स की क्लास शुरू हो रही है।